हमारा अमेरिका चैनल पर आपका स्वागत है दोस्तों मैं हूँ आपका होस्थ सुभाश उमीद करता हूँ कि आप सब लोग ठीक ठाक होंगे दोस्तों अमेरिका की स्टेट पैंसलविनिया के एक स्मॉल टॉन में हम आये हुएं जिसका नाम है पॉट्स टॉन और वहां पे यह फार्म है जिसका नाम है रायर्स फार्म और यहां पे यह मक्का का खेत है और इसके मादियं से मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि अमेरिका में मक्का के खेत को त्यार किया जाता है मार्च और अप्रेल के महिने में और उसमें मक्का के बीच डाले जाते हैं अप्रेल से जून के बीच बीच में और यह जो पौधे आप देख पा रहे हैं यह क्लिप मैंने लिए थे जून महिने के आखरी हफते में और आपको यह जान मख्रा ला साल को पानी हो Ini अपने यह लगता है और जिस साल यहां पे बारिश कम होता? उस साल मक्रा की पैदावर भी कम होती है लेकिन भी फिर जो है इसका रीजन जैसे के वह बताया आपको इसकी बजाई जो है वह में मेशीन के साथ की जाती है तो उससे इसमें काफी कंसिस्टेंसी रहती है तो इंडिया में जब टैडिशनल खेती हम करते थे तो वहां पर देखा है कि मक्का की जो है गुडाई की जाती थी गड़ाई मतलब इसको जमीन को जो है थोड़ा थोड़ा खोड़ा जाता था ताकि उसमें और उक्सीजन चली जाए ताकि उसमें से गहास जो है वो भी निकाली जा सके कई बहर्भी को सकता है मका का पौदा जैसे बड़ा ये भारी होता जाता है तो इसलिए इसको एक्स्ट्रा स्पोर्ट की जुरूत पड़ती है आप देख सकते हैं, क्योंकि जो भबा चलेगी तो इस तरह से जोलने से गिर सकता है, तो इसलिए नेचर ने यहाँ पर इसका सिस्टम बना रख है, यह आप देख सकते हैं, इसको एक्स्ट्रा जड़ें जो हैं वो लगनी शुरू हो जाती है, और यह बहुत ही नरम जड़ें आप देख पाएंगे, जैसे जमीन से टच करेंगे, तो जमीन में घुसके जो है, अंदर ग्रो होना शुरू हो जाएंगे, इसको थोड़ा और नजदीक से देखें, तो इस पर रूट कैप लगा रहता है, यहाँ पर एक कैप होता है, वो नेचर ने सिस्टम बना रख है, ताकि इसको परटेक्ट किया जा सके, जब तक यह जमीन में चला जाए, आज 31 जुलाई है यहाँ पे, अमेरिका में, और 31 जुलाई को आप देख सकते हैं, जो भुटे हैं, इसके लगने चुरू हो गए है, दोस्तों मक्का के पौदे के ऊपर जो फूल आपको दिख रहे ह इसके साथ आप देख सकते हैं, यह फूल लगे हुए है, इनको जो है, यह मेल फ्लावर्स एक तरह से इसके, और यह छोड़ छोड़े जो आपको हिलते हुए दिख रहे हैं, जो जो लटक रहे हैं चीजें, इनको इंथर्स बोला जाता है, और इनमें से पौलन निकलता है, अब इन पत्तों पर भी शायद आप देख पाएंगे, जो जो पौडर नुमा चीज है, पौलन जो है, यहाँ पर गिरा हुआ है, इसको अगर मैं ऐसे करूँ, हाथ इस पर फेर हूँ, तो मैं फील कर सकता हूँ, कि उसमें जो है थोड़ा-थोड़ा ग्रेनी सा उसमें फील जाता है, इस पर जब वो गिरते हैं आके, तो उससे फर उसकी जो है, कौन की पॉलिनेशन होती है, और इस पॉलिनेशन के बाद जो है, इसमें दाने बनने शुरू हो जाते हैं, अभी खैर कि यह बहुत छोटा है, अभी यंग है, यह बुट्टा जो है, तो इस पर दाने बहुत चोटे मिलेंगे, लेकिन जब यह मचोर हो जाता है, तो एकदम से इसमें बड़े-बड़े दाने आपको मिलते हैं, इस पॉदे की अगर पैदावार की बात करें, तो आप देख सकते हैं, इन पर दो-दो भुट्टे जो हैं, वो लगे हुए हैं, यह जो आप देख सकते हैं, यह बहुत ही क्रीमिश कलर के हैं उपर से, इसके जो बाल से हैं, और जब जैसे-जैसे मचोर होते हैं, इनका कलर जो है वो चेंज होता रहता है, यह आप देख सकते हैं, यह थोड़ा मचोर वाला है, बड़ा वाला, और एकदम से यंग वाला है, तो इस तरह से आ बहुत आपको दिख जाते हैं तो दोस्तों यह था आज का वीडियो उमीद है आपको पसंद आया होगा आपसे मिलेंगे एक नए व्लॉग में तब तक आप और वीडियो देखते रहें आपके अपने चैनल से जिसका नाम है हमारा अमेरिका क्या कर दोस्तों दोस्तों स्क्ट्पिधा ूनिटा प्रशटर्पिस का लomas दोस्तो परिस हमारा स ने जापसे करना आपकी का वीडिक Green क्या मेंदी दोस्तों कि तliुजच मा 2 खार्श वाल